चलिए तब आते हैं आज के मुख्य विशाय पर यानि आपके चुने हुए पांच फंड उत्सब चैन के रूप में दिपावली चैन के रूप में तो बताए कहां से शुरुआत करनी है पांच फंड में पहला नाम आपका कौनता है तो राजीव जी मौसम थोड़ा वोलेटा नामों में तो काटेकरी एगर हम बात करें तो लार्ज काप कैटेकरी की बात करें राजीव जी तो हमने आई से फंड अग्यारा एक सिंपल है राजीव जी कि काफी काफी संग्षाय टाई है कि खास कर पिछले कुछ वर्स हो में आऔर जो बहुत सारे डिस्कुशन हो रही थी कि कहीं न कहीं पैसिव फण्स जो है याने इंडेक्स पंड जो है वो आक्ट व फंड्स को बीट कर पाएंगे ने कर पाएंगे खास करखे लाज्ट काटीगरी में तो यह ऐसा फंड है अगर हमने नमबर नबज तो यह फंड ऐसा है जिसने निफटी फिफटी इंडेक्स को अक्रॉस डीयर्स और इंडेक्स फंड को अक्रॉस दीयर्स आउट परफॉर्म यह हैं और और काफी रहे में बात और अगर हम बात करें तो नो no doubt आज के समय में almost 96 परसेंट जो यह portfolio जो fund का है वो इंपोर्टन चीज राजीव जी यह है कि अगर volatility है और अगर आपके पास उस समय में cash हो तो बहुत useful हो जाता है तो यह ऐसा fund है जिसके portfolio में आज के समय में 90% invested है और तकरीबन 10% यह fund जो है उसके पास cash है तो अभी एक समय जी अगर volatility के विए से अगर redemption pressure आए या फिर volatility के विए से उनको opportunity मिले और flows उतने ही रहे तो इस fund के पास एक option है जहां पर गिरती हुई बाजार में या फिर थोड़ी सी correct होती हुई बाजार में और निवेश करके portfolio में आड़ करने की तो यह हमारा large cap में यह suggestion है इस साल हमने राजीव जी एक काम किया है कि हमने हर एक जो प्राइमरी category है उसमें से हमने एक एक फंड चूस किया है तो अंदाजा यह है कि अगर हम यही पांच funds को अगर हम portfolio में invest करें तो भी आगी लेके जा सकते हो